त्योहारों का सीजन शुरू होने वाला है, ऐसे में आप खरीदारी के मूड में भी आ गए होंगे। हालांकि फेस्टिव सीजन के आते ही त्योहारी खर्चे भी परेशान करने लगते हैं, लेकिन ऐसा तभी होता है जब इन खर्चों को अनप्लान तरीके से किया जाए। अगर स्मार्ट तरीके से पहले से ही प्लानिंग करके खर्चे हो तो त्योहारों को सेलिब्रेट भी किया जा सकेगा और खर्च Budget में भी रहेंगे। आइए जानते हैं त्योहारों पर खर्च मैनेज करने के ऐसे ही 6 स्मार्ट तरीकों के बारे में यहाँ। पहला, त्योहारी खर्चों के लिए Budget बनाएं। सबसे पहले अपने त्योहारी खर्चों के लिए एक Budget निर्धारित करें। ऐसा ना करने पर खर्चे क्षमता से अधिक हो जाते हैं। ज्यादातर लोगों को दिवाली पर बोनस मिलता है। इसे अगर सोच समझ कर किया जाए तो इससे भी वित्तीय लक्ष्य को पूरा करने में मदद मिल सकती है। त्योहारी खर्चों के लिए Budget बनाते हुए मैक्सिमम लिमिट तय करें। लिस्ट में जरूरी चीजों को रखें और लिस्ट जरूरी कर्मों में बनाएं, यानी सबसे जरूरी काम को सबसे पहले रखें, ताकि अगर फंड कम भी पड़ जाए तो सबसे जरूरी चीजें पीछे ना छूटे। वैसे तो त्योहारों पर खर्चे होते ही हैं, लेकिन कोशिश करें कि आप इसमें भी बचत कर सकें। दूसरा, अधिक छूट पाने के चक्कर में ना भटके। कोरोना काल में ऑनलाइन Shopping ज्यादा हो रही है। ई-कॉमर्स कंपनियां एक से बढ़कर एक डील पेश कर रही है। सभी कंपनियां ग्राहकों को आकर्षित करने के लिए बम्पर छूट ऑफर कर रही है। डिस्काउंट केवल जरूरत की चीजों को सस्ते में खरीदने के लिए फायदेमंद रहता है, लेकिन यह डिस्काउंट कभी-कभी बेकार के खर्चे भी करा देता है। बाजार विशेषज्ञों का कहना है कि खरीदारी अपनी जरूरत को देखते हुए ही करनी चाहिए। कभी भी सिर्फ अधिक छूट पाने के लिए खरीदारी करना घाटे का सौदा होता है। इसीलिए सबसे पहले अपनी जरूरत को समझें और फिर पता करें कि आपको कौन सी चीजें सस्ती में मिल सकती है। तीसरी, अनावश्यक खरीदारी के चक्कर में ना पड़े। त्योहारी सीजन में अक्सर हमें कई ऐसी चीजें खरीद लेते हैं जिसकी जरूरत होती ही नहीं। इस आदत को आप सामान की सूची बनाकर खरीदारी कर नियंत्रित कर सकते हैं। इसके लिए क्या खरीदना है सूची बनाएं और जिस सामान को आप खरीद लें उस पर कट का निशान लगाते जाइए। इस तरह से आपको याद रहेगा कि आपको कौन सी चीज खरीदनी है और कौन सी चीजें नहीं। चौथा, कोशिश करें खरीदारी Budget के अंदर ही हो। त्योहारी सीजन में हम में से ज्यादातर लोग क्रेडिट कार्ड से खरीदारी इस भरोसे पर कर लेते हैं कि बोनस तो मिलेगा ही, उससे क्रेडिट कार्ड का भी बिल चुका देंगे। यह आदत अच्छी नहीं है। कभी भी भविष्य की कमाई पर खर्चा नहीं करना चाहिए। डाउन पेमेंट पर मुफ्त सहायक उपकरण के बजाय 0% EMI जैसे विकल्प का चयन लाभदायक हो सकता है। इससे आपकी वित्तीय स्थिति कमजोर हो सकती है। हमेशा खरीदारी तय Budget के अंदर ही करनी सही होती है। पांचवा, इसीलिए खरीदारी का सही समय।
त्योहारी सीजन में अपनी बिक्री और कारोबार बढ़ाने के लिए तमाम कंपनियां भारी छूट दे रही हैं। साथ ही वाहन, मोबाइल फोन, होम अप्लायंसेस बनाने वाली कंपनियों ने एक नए मॉडल उतारे हैं। वहीं उनके फीचर्स में भी इजाफा किया है। इसलिए इस मौके का सही तरह से इस्तेमाल कर सामान को खरीदे ताकि आपकी अच्छे से बचत हो सके। खरीदारी से पहले तुलना करें। खरीदारी करने से पहले एक बार सभी वेबसाइट पर कीमत की तुलना जरूर कर लें। जब भी आप कुछ भी खरीद रहे हो तो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरह से तुलना करना बेहतर होगा। कुछ वस्तुओं के लिए आपको ई-कॉमर्स वेबसाइट पर अच्छी डील मिल सकते हैं, जबकि कुछ में आपको स्थानीय दुकानों में भारी छूट मिल सकती है। ऐसी डीलों के लिए आप पहले थोड़ा होमवर्क कर लें। तो ये थी वो तमाम चीज़ें जिनके जरिए आप आसानी से अपना त्योहारी सीजन मना सकते हैं।
Instafeed.